हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कार्यपत्रिका, जो कि है कार्यपत्रिका संख्या बारह, रीडिंग अभियान हिंदी की है। तिथि है इकतीस जनवरी और कक्षा है एक, तीसरा सप्ताह चल रहा है बच्चों। थीम है प्यासा कौवा। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, आप सभी को कविता वाचन करना बहुत अच्छा लगता है ना? तो चलिए आज हम पूरे हाव भाव और लय के साथ कविता वाचन करते हैं, मतलब कविता बोलते हैं। चित्रों के माध्यम से कविता प्यासा कौवा का वाचन पूरे हाव भाव और लय के साथ कीजिए। तो चित्र के अकॉर्डिंग जो है इसका कविता का वाचन करना मतलब बोलना है। एक कौवा प्यासा था, काँव काँव करता था, दूर एक घड़ा था, घड़े में पानी थोड़ा था, कौवा लाया कंकड़, घड़े में डाले कंकड़, ऊपर आया पानी, कौवे ने पिया पानी। तो इस तरीके से आपको ये कविता पढ़नी है। अब आगे चलते हैं बच्चों। कविता प्यासा कौवा कविता गाकर आपको कैसा लगा? अच्छा लगा होगा। आपने अपने अभिभावकों को बताइए, अपने अभिभावकों को बताना है कि आपको ये कविता कैसी लगी। बच्चों, क्या आपने कभी कौवा देखा है? हाँ, देखा होगा। वह किस रंग का होता है? काले रंग का होता है। दिए गए स्थान पर लिखिए और चित्र में रंग भरिए। तो कौवा किस रंग का होता है बच्चों? काले रंग का। ठीक है, कौवा काले रंग का होता है। तो यहाँ पे आपको काले रंग भरेंगे आप। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। बच्चों के साथ अच्छा समय बिताते हुए उनकी मनपसंद कविता सुनिए और बच्चों को, बच्चों से जानिए कि उन्हें यह कविता क्यों अच्छी लगती है। तो बच्चों, ये थी आपकी आज की वर्कशीट। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।